हेलो दोस्तों, नमस्कार। Bihar Academy के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। Bihar Paramedical 2024 में पास आउट स्टूडेंट के द्वारा काफ़ी सारे कॉल्स और मैसेज किए जा रहे हैं कि सर Bihar Paramedical का काउंसलिंग कब से प्रारंभ होगी। My dear, कुछ बच्चे तो ये भी बोल रहे हैं कि सर Bihar Paramedical का जो काउंसलिंग है वो 24 जुलाई से प्रारंभ होगा। साथ ही साथ कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिनका बहुत ज़्यादा रैंक आ चुका है Bihar Paramedical में, उनका जो है क्या कहना है कि सर आप किसी भी तरीके से काउंसलिंग हमारा कर दो जो कि मुझे कहीं ना कहीं कॉलेज जो है और कोर्सेज जो है वो मिल जाए। My dear, आज की इस वीडियो में इन सभी तमाम सवालों पे जो है मैं बात करूंगा, क्योंकि आप लोगों के जो भी मन में डाउट्स होते हैं, जो भी आपका कहना होता है, पूछना होता है, उस पर मैं वीडियो जो है ऑफकोर्स लेकर आता हूं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यदि Bihar Academy के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आप लोग नए हो, पहली बार हो, तो भाई ऑफकोर्स आप लोग इस चैनल से जुड़ जाएंगे, चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि हर एक वो अपडेट, हर एक वो छोटी से छोटी जानकारी आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी यहीं पे। तो my dear जो है ना, मैं आप लोगों को पहले तो ये बता देना चाहूंगा कि भाई आखिर counsellind date जो है क्या रहेगी। तो इसके लिए मैं आप लोगों को बीसीसी के ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके चलना चाहूंगा। तो my dear, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मेरे प्यारे साथियों, सर इस वक्त मैं Bihar combined entrance competitive examination board के ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ और लेटेस्ट अपडेट में आप लोग देख सकते हो, लेटेस्ट अपडेट में आप लोग देख सकते हो कि मेरे प्यारे दोस्तों काउंसलिंग की प्रक्रिया है, रजिस्ट्रेशन choice filling की जो प्रक्रिया है, जिसके माध्यम से जो भी बच्चे किसी भी कोर्स में जो है एग्जाम देते हैं उन लोगों का काउंसलिंग यानी choice filling के प्रक्रिया के द्वारा जो है उनको कॉलेजेस मिलता है और कोर्सेज मिलता है। ठीक है, चाहे वो बात किया जाए बच्चों यहाँ पे यूजीएससी की बात किया जाए, बिहार आईटीआई की बात किया जाए, बिहार polytechnic की बात किया जाए, तो मेरे प्यारे साथियों इन लोगों का counsellind date जो है आ चुकी है। बहुत बड़ी अपडेट है यहाँ पे। और ये भी मैं बताना चाहूँगा आप लोगों को दोस्तों, इन लोगों का जो काउंसलिंग है, बिहार आईटीआई की बात करें हम तो 22 जुलाई से प्रारंभ होगी और 24 जुलाई, जो लगातार बच्चे यहाँ पे पूछे जा रहे हैं कि 24 जुलाई से सर Bihar Paramedical का भी काउंसलिंग हुआ था, कुछ बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज जो है हो चुके हैं क्योंकि 24 जुलाई से 30 जुलाई तक बिहार polytechnic का काउंसलिंग होने वाला है। जी हाँ, तो जो भी बच्चे इन सभी कोर्सेज का जो है एग्जाम दिए हैं तो ऑफ कोर्स आप लोग उस दिन जो है अपना काउंसलिंग करवा लीजिएगा, कर लीजिएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन Bihar Paramedical वाले टॉपिक पे यदि हम लोग आते हैं तो भाई इन लोगों का काउंसलिंग यानी बिहार polytechnic की बात किया जाए और बिहार paramedical की बात किया जाए तो एग्जाम अल्टरनेट जो है ना, यानी एक दिन गैप करके जो है इन दोनों का एग्जाम कंडक्ट करवाया गया। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों बिहार polytechnic का counselling date पहले रिलीज कर दिया गया। तो ये हर एक साल होती है, तो यहाँ पे इस चीज़ को लेकर आप लोगों को जो है ना कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि बिहार paramedical की काउंसलिंग की बात करें तो जैसे ही बिहार polytechnic की counselling date 30 जुलाई को समाप्त होती है, वैसे ही जो है ना बच्चों अगस्त के मंथ में एक से दो वीक, ठीक है, के अंदर जो है आप लोगों का यानी bihar paramedical का counselling date जो है वो जारी कर दिया जाएगा। तो आप लोगों को जो है ना टेंशन नहीं लेना है। जिन बच्चों का बहुत ज़्यादा रैंक आ चुका है वो भी सभी तमाम मेरे प्यारे साथियों आप लोगों को भी चिंतित जो है नहीं होनी है, क्योंकि बच्चों Bihar Academy के इस प्लेटफॉर्म पे आप लोगों को जो है ना बहुत ही सटीक तरीके से बच्चों bihar paramedical की काउंसलिंग करके जो है बताई जाएगी। साथ ही साथ बच्चों आप लोगों को आपके रैंक के अकॉर्डिंग कॉलेजेस को जो है प्रेफरेंस देने होंगे, किस तरीके से आप लोगों को कॉलेजेस को सेलेक्ट करना होगा, कोर्सेज को सेलेक्ट करना होगा, ताकि आप लोगों का जो यहाँ पे कॉलेजेस मिलने की जो चांसेस है, कोर्सेज मिलने की जो चांसेस है वो बच्चों बहुत ज़्यादा जो है संख्या और साथ ही साथ उसकी जो प्रोबेबिलिटी हो वो बढ़ी रहे, ठीक है। तो आप लोगों को टेंशन नहीं लेना बच्चों, मैं जो है लाइव आऊंगा और स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज जो है मैं आप लोगों को बताऊंगा, तो आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है। और जो है जैसे ही कोई bihar paramedical से रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आती है तो आप लोगों को जो है इसी प्लेटफॉर्म पे देखने को मिलेंगे। मिलेंगे इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी लोग को जय हिंद, जय भारत।